हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी के लिए chakriy chaturbhuj से संबंधित क्वेश्चन लिए हैं। ये क्वेश्चन आपके सामने है कि chakriy chaturbhuj ए बी सी डी की भुज ए बी बिंदु ई तक बढ़ाई गई है। यदि कोण डी बराबर 110 अंश है तो कोण सी बी ई का मान ज्ञात करना है। ये आपके सामने chakriy chaturbhuj है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को लगाने से पहले आपको बेसिक कंसेप्ट पता होना चाहिए कि chakriy chaturbhuj किसे कहते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले इस बेसिक कंसेप्ट को समझते हैं तो उसके बाद हम क्वेश्चन लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, chakriy chaturbhuj किसे कहते हैं। तो देखिए, पहले आपको पता होना चाहिए कि chaturbhuj किसे कहते हैं। chaturbhuj का अर्थ होता है चार भुजाओं से घिरी हुई आकृति को chaturbhuj कहते हैं। देखिए, चार भुजा हो गया, चार भुजाओं से घिरी हुई आकृति को हम क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, chaturbhuj बोलते हैं। देखिए, ये इसका नामकरण करते हैं ए बी सी डी, अपने इच्छा अनुसार इसका नामकरण कर देते हैं। ठीक है जी, देखिए इसको बोलते हैं ए शीर्ष, बी सी डी इसके शीर्ष हैं। अब यही ए बी सी डी जो शीर्ष हैं, ये क्या करते हैं कि एक वृत्त, वृत्त, ये वृत्त हुआ, ठीक है, ये वृत्त हो गया। तो chakriy chaturbhuj ये शीर्ष जो होते हैं इस वृत्त पर जो होते हैं स्थित हो। ठीक है, देखिए जैसे यहाँ पे ए ले लिया, ए शीर्ष हुआ, यहाँ पे बी ले लिया, बी शीर्ष हुआ, यहाँ पे सी ले लिया, सी शीर्ष, यहाँ पे डी ले लीजिए, डी शीर्ष। अब इसी को आपस में मिला दीजिए। ठीक है, देखिए अभी समझ में आ गया chakriy chaturbhuj किसे कहते हैं। देखिए ये chaturbhuj जो हुआ, शीर्ष जो हुआ एक वृत्त पर स्थित है और इस सब शीर्ष को मिलाया तो chaturbhuj बना। ये chaturbhuj किसी वृत्त पर, किसी वृत्त के अंदर बना हो, मतलब किसी वृत्त पर बना हो तो उसे क्या बोलते हैं, chakriy chaturbhuj बोलते हैं। ये chakriy chaturbhuj हो गया। ठीक है, यानी कि ये वृत्त पर स्थित है तो इसको chakriy chaturbhuj कहते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, chakriy chaturbhuj. अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि chakriy chaturbhuj के सम्मुख कोण, chakriy chaturbhuj के सम्मुख कोण कौन सा है। तो देखिए सम्मुख कोण का मतलब होता है आमने सामने का कोण, यानी कोण ए के सामने कोण, देखिए कोण ए के सामने कोण कौन सा है, कोण सी है, यानी कोण ए के सामने कोण सी है। ये सम्मुख, इसको क्या बोलते हैं, सम्मुख, सम्मुख कोण। ठीक, इसी तरह कोण बी के सामने क्या है, कोण बी के सामने कोण डी है, यह भी एक सम्मुख कोण हुआ, यानी कोण ए के सामने कोण जो सी है, कोण ए के सामने कोण सी, इस सम्मुख कोण हो गया। कोण बी के सामने कोण डी जो है ये सम्मुख कोण हो गया। तो देखिए इसको सम्मुख कोण बोलते हैं, ये समझ में बात आनी चाहिए। तो फ्रेंड्स chakriy chaturbhuj के जो सम्मुख कोणों का योग जो होता है, सम्मुख कोणों का योग यानी कोण ए प्लस कोण सी, सम्मुख कोणों का योग 180 अंश होता है, यानी कोण ए प्लस कोण सी, यानी कोण ए प्लस कोण सी का योग जो होता है 180 अंश होता है, ठीक है। इसी तरह कोण बी प्लस कोण डी का योग 180 अंश होता है। ये चीज पता होना चाहिए। चक्रीय चतुर्भुज में ये दो चीज पता होना चाहिए कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण अर्थात आमने सामने कोणों का योग 180 अंश होता है। चलिए ये बात यदि आपको समझ में आ गया होगा तो अब समझते हैं रैखिक युग्म कोण। रैखिक युग्म कोण किसे कहते हैं? रैखिक, देखिए फ्रेंड्स, ये यदि आपको बेसिक कंसेप्ट पता चल जाता है तो चक्रीय चतुर्भुज से संबंधित किसी भी प्रकार के प्रश्न को आप सॉल्व कर लेंगे। तो रैखिक युग्म कोण, रैखिक युग्म कोण किसे कहते हैं? रैखिक युग्म कोण मतलब एक रेखा है, इस पे जो कोण बनता है, यानी कि ये पॉइंट है, इस पॉइंट का नाम ओ दे देते हैं, इसमें ये कोण जो बन रहा है इसे रैखिक युग्म कोण या ऋजु रेखीय कोण कहते हैं, जिसका मान क्या होता है? 180 अंश होता है। हमेशा रैखिक युग्म कोण का मान 180 अंश होता है। अब इसी पे हम क्या करते हैं, इसको दो बार, जैसे ये बिंदु ओ है, अब इस पे इस तरह की रेखा खींच दिए, इसका नाम ए दे दिए, इसका नाम बी दे दिए, यानी कि कोण ए प्लस बी, यानी कि यहाँ लिख सकते हैं कोण ए प्लस कोण बी बराबर कितना लिख सकते हैं, 180 अंश लिख सकते हैं। क्यों? रैखिक युग्म कोण से लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब यदि ये, ये बात आपको पता होगा तो चलिए अब क्वेश्चन करते हैं। देखिए आपके सामने जो क्वेश्चन था कि चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी की भुजा ए बी बिंदु ई तक बढ़ाई गई है, यदि कोण डी बराबर 110 अंश तो कोण सी बी ई यानी सी बी ई का मान, यानी इसका मान आपको ज्ञात करना है। तो देखिए फ्रेंड्स अभी बताए हैं कि चक, ये तो पहले देखिए ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने का कोण कितना होता है, 180 अंश। तो देखिए ये सामने यानी कि कोण बी प्लस कोण बी को देखिए ऐसे लिख सकते हैं, पहले इस तरह लिखिए सी बी ए यानी कोण C B A C B A comma कोण डी क्या है, लिख सकते हैं इसको सम्मुख कोण, सम्मुख कोण, ये सम्मुख कोण है। जब सम्मुख, या इसको भी लिख सकते हैं कोण ए कामा कोण सी क्या है, सम्मुख कोण है। चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने सम्मुख कोण है, ठीक, ये सम्मुख कोण हो गया। देखिए चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग अभी बताएँ कितना होता है, 180 अंश। तो चलिए यहाँ पे लेते हैं कोण सी बी ए प्लस कोण डी इक्वल टू कितना, एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। देखिए कोण सी बी ए प्लस कोण डी का मान कितना दिया, कोण डी का मान एक सौ दस दिया, तो यहाँ पे एक सौ दस लेंगे और बराबर एक सौ अस्सी रखेंगे, ठीक। अब यहाँ से क्या करते हैं कि कोण सी बी ए ज्ञात करना है तो एक सौ दस को पक्षांतर करेंगे। जब एक सौ दस को पक्षांतर करेंगे तो यहाँ प्लस है तो इस साइड जाके माइनस हो जाएगा, यानी कि एक सौ अस्सी माइनस एक सौ दस। अब एक सौ अस्सी में से एक सौ दस घटाइए ये ज़ीरो होगा, आठ में से एक जाएगा सात होगा, यानी कि सत्तर अंश, यानी कि कोण सी बी ए बराबर कितना आ गया आपका सत्तर अंश। देखिए सी बी ए यानी कि ये कोण कितना आ गया आपका सत्तर अंश, ठीक। अब आपको तो पता करना है सी बी ई, यानी कि सी बी ई पता करना है। तो इसके लिए अभी बताए हैं कि ये रेखा युग्म है, ठीक है, रैखिक युग्म कोण है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, रैखिक युग्म कोण से। चलिए यहीं पे लगा के आपको बताते हैं रैखिक युग्म कोण, ठीक है, यहाँ पे लगा देते हैं रैखिक युग्म कोण, रैखिक युग्म कोण, ठीक है। देखिए रैखिक युग्म कोण से मतलब क्या है कि C B A plus C B E का मान कितना होगा एक सौ अस्सी अंश। अभी बताएं तो देखिए यहाँ पे लिखिए कोण सी बी ए प्लस कोण सी बी ई बराबर एक सौ अस्सी अंश। किस नियम से, रैखिक युग्म कोण के नियम से इतना होता है। अभी आपको इसलिए बेसिक कंसेप्ट बताए हैं कि C B A plus C B E बराबर एक सौ अस्सी अंश। देखिए सी बी ए का मान कितना दिया है सत्तर अंश और कोण C B E equal to एक सौ अस्सी अंश, तो कोण C B E equal to एक सौ अस्सी, सत्तर को पक्षांतर कीजिए। अब यहाँ पे लिखिए सी बी ई, अभी एक सौ अस्सी में से सत्तर जब घटाएंगे तो कितना होगा आपका, जब एक सौ अस्सी में से सत्तर घटाएंगे तो एक सौ दस अंश होगा। तो ये आपका आंसर होगा फ्रेंड्स। तो इस तरीका से chakriy chaturbhuj के सवालों का आंसर ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एक सौ दस अंश। देखिए इस तरीका से आप एक विचार भी निकाल सकते हैं कि ये कोण इसके बाएं कोण के बराबर होता है। ये एक प्रमेय भी हो गया कि कोण डी कोण सी बी ई के हमेशा बराबर होता है। तो फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.